नमस्कार दोस्तों मैं रौशनी स्वागत करती हूँ आपका अपने यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगी पिश्टा खाने के फायदों के बारे में सूखी मेवों में सबसे ज़्यादा सेवन किये जाने वाला खात्य परदार्थ है पिश्टा दोस्तों पिश्टे का स्वाब तो अपने आप में ही लाजवाब होता है और इसमें पौश्टी कुण भी भरपूर होते हैं इसमें प्रोटीन, विटामिक, खनेज, फैटी ऐसे भरपूर होते हैं इसके आलावा पिश्टा में एंटी ऑक्सिरेट फाइटोस्रेलोल की भी अच्छी मात्रा होती है दोस्तों पिश्टे में ऐसे कई अनोखे फायदे हैं जिन्हें जानकर आप भी पिश्टे का सेवन करना ज़रूर शुरू कर देंगे तो आईए बात करते हैं पिश्टे के फायदे के बारे में दोस्तों आगे के वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आप सभी से एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक हमारे यूटूब चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो प्लीज अभी हमारे चैनल को सस्क्राइब कर लें साथी नॉटिफिकेशन बेल को भी आउन कर लें ताकि आप हमारी वीडियो इसी तरह से देख सकें शुगर में फायदे मन्द एक अध्यर के अनुसार पिश्टा शुगर के मरीजों में बीपी, सुजन, ग्लाइसेमिक इस्तर और मोटापे पर भी अच्छा प्रभाव डालता है ये मदूमे को कंट्रोल करने के लिए फायदे मन्द है पुरुषों में काम इच्छा को बढ़ावा पिश्टा पुरुषों की काम इच्छा को भी बढ़ाता है क्योंकि पिश्टा एक एफ्रोडाइसियम का काम करता है जो पुरुषों में काम इच्छा की कमी और नपुन सकता को दूर करने का काम करता है त्वचा रोग के लिए फायदे मन्द पिश्टा में औले नॉलिक एसिद भी होता है जो की एक एंटी इंफ्लामेंटरी का योगिक रूप है जो लिगोट्रियन भी उत्पादन की इस्तर को नीचे कर देता है जिसकी वज़ा से सूजन जैसी समस्या नहीं होती और त्वचा संबद्मित रोगों से भी राहत मिलती है पीलिया में रोग थां दोस्तों पिष्टा पीलिया जैसे गंभी रोगों के लिए भी लाबकारी माना जाता है एक अध्यन में पाया गया है जो लोग पिष्टे का सेवन करते हैं उनमें एंजाइमों जो जिगर को खराब करने के लिए हानिकारक होते हैं उसके इस्तर को कम करता है जो पीलिया होने का कारण होता है मस्तिश्क के लिए लागकारी पिष्टा में विटामिन B6 की मात्रा खून में हीमोग्लोविन की मात्रा को बढ़ाने में साहता करता है और फून में आक्सिजन का सही तरीके से विस्तार होने से दिमाग अधिक शक्रिय होता है पिश्टा आंखों को स्वस्थ रखने के लिए भी लाखकारी होता है क्योंकि इसमें कैरोटिनोईड होता है जो मुद्याविन रेटीना सम्बंदित विकारों से आंकों को स्वस्त रखता है दोस्तों ये तो थे पिष्टा खाने के फायते लेकिन इसके अधिक सेवन से कुछ नुकसान भी हो सकते हैं तो जानते हैं उसके बारे में पिष्टे में फायवर और प्रोटिन की मात्रा बहुत होती है जो वजन बढ़ने का कारण भी बन सकता है पिष्टे के अधिक सेवन से पेट में एठन, कप्स, डाइरिया, उल्टे जैसे समस्या भी हो सकती है दोस्तों किसे भी पौश्टिक आहार का सेवन उतनी ही मात्रा में करें जितना स्वास्तिक लिए अच्छा हो दोस्तों हमारी दी हुई सलाहों को उप्योग करने से पहले अपने डॉक्टर से सलहाद जरूर करें तो दोस्तों ये थी पिष्टा से जुड़ी कुछ महरकून जानकारी आशा करती हूँ कि आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी तो अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और कमेंट करके हमें बताएं कि आपको हमारी जानकारी कैसी लगी साथी साथ हमारे चनल को सिस्क्राइब भी करें और नौटिफिकेशन बेल को भी आउन कर लें ताकि आप हमारी वीडियो इसी तरह से आगे भी देख सकें तो अब चाहती हूँ इजाजत फिर मिलूँगी एक नए वीडियो के साथ तक तक के लिए नमस्कार